हेलो बच्चों गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सर्व बच्चों आज मैं आपको पढ़ाऊंगी एक बार फिर कम्प्यूटर वोकैबलरी ठीक है पिशली क्लास में भी हमने कम्प्यूटर वोकैबलरी पढ़ा था आज भी हम यही पढ़ेंगे ठीक है बट आज हम कैसे पढ़ लगेवगे और इसे यहां पर संजहेंगे कि consumer से दिखता है ठीक है मैं वह लोग ऐसे होता है सब देखेंगे हाठ चीछ यह है यहां पर प्धार्स ऑापका औरती लHNबर यहां पर फर्स नांबर है आपका अवा कस टीके तो पहले पढ़ा था वह ий'Mन के अवर्ट किस पिरह से दिखता है, यह देखिए यहाँ पे, इस तरह से अब्लूटूथ दिखाई देता है, ठीक है? cend hour इस तरह से आपको ब्लूटूथ दिखाई देता है, ठीक है? लाँ मसिदा है, शीपी यू, cpu की motif याँ? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट ठीक है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट ठीक है तो यहां पर सीप्यू है वो देखे इस तरह से आप सीप्यू को देख पाते हैं इस तरह से एक बॉक्स होता है ठीक है जिसे आप सीप्यू कहते हैं ठीक है बेसिकली यह बॉक्स है बॉक्स क मदर बोर्ड होती है उसी में एक चिप लगी होती है जिससे आप CPU कहते हैं जिससे पूरा का पूरा कंप्यूटर कंट्रोल होता है ठीक है चलिए वह भी हम आगे देखेंगे फिलाल वैसे हम इसको ही CPU कहते है ठीक है तो यह है आपके पास यहां पर अबैकरस ब्लूटूथ सीपी यू डेस्टॉप ठीक है बच्चों ठीक है तो यहां पर आपके आसे यह चाहरे है उसे आगे अब देखेंगे आपर नबर फाइव है इमेल तो यहां पर इस तरह से इमेल दिखाए देते हैं आपका इमेल है इलेक्ट्रोनिक मेल ठीक है बच्चों तो यह आपका इमेल है फ्लॉपी डिस्क तो यह देखिए आपके फ्लॉपी डिस्क है ठीक है फ्लॉपी डिस्क नेक्स यहां पर आपका है ग्राफिक कार्ड तो ग्राफिक कार्ड देख लिए इस तरह से आपका ग्राफिक कार्ड है Graphic Card ठीक है अब यहां पे आपको जो भी अभी आपने Pictures देख ही A度 iOS Bluetooth CPU desktop email floppy disk Graphic ा RGB आपको बना ना है इनसे पिक्षर्स को बनाना भी है ठीक है तो यहां पे आप अपने Notebook में जो आपकी Rough Notebook है जिसमें ay काम कर रहे हैं उसमें आपको यह पिक्चर्स भी बनानी है ठीक है इस तरह से और इस तरह नाम भी लिखके मुझे चेक करने के भेज़ दीजेगा ठीक है बच्चों ओके थैंक यू